OmShanti। आज की जो Avyakt Murli है ये 2000 की पहली मुरली है और जनवरी मास की मुरली है। आज दिन तक भी जो जनवरी मास है वो हमारे लिए सबसे शक्तिशाली मास रहता है। अव्यक्ति दिवस का ये मास रहता है। तो ये मुरली भी 18 जनवरी की है। तो 18 जनवरी को बाबा कई नामों से याद करता है कि अव्यक्ति दिवस भी है, स्मृति दिवस भी है, समर्थी दिवस भी है। तो बाबा भी आज जब अपने बच्चों को देख रहा है तो बाबा को समर्थ बच्चे नज़र आ रहे हैं। समर्थ बाप अपने समर्थ बच्चों को नज़र आ, समर्थ बच्चों को देख रहा है। और बाबा कह रहा है कि बाबा ने अपने इन बच्चों को सारी की सारी जो अपनी शक्तियां हैं, जो विल पावर है, वो विल करती है। अब उससे वो सीन याद आती है 18 जनवरी 1969 की, जो प्रकाशमणि दादी खुद अपने शब्दों में सुनाती थी कि वो जो दिन था जब बाबा ने अपनी लास्ट मुरली चलाई, बच्चों से विदाई ली और फिर बाबा अपने कमरे में चला गया। और अक्सर करके दादी कभी बाबा के कमरे में नहीं जाती थी रात के समय, पर उस दिन दादी को ऐसा लगा कि सवेरे से बाबा की तबीयत थोड़ी ठीक नहीं थी, एक बार बाबा को मिल कर आए, ब्रह्मा बाबा को गुड नाइट करके आए। और फिर वो जो कुछ ही पलों की सीन थी कि दादी गई, बाबा पलंग पर बैठा था, बाबा ने दादी का हाथ अपने हाथ में लिया और दादी जी अपने अनुभव में सुनाते हैं कि वो घड़ी ऐसी थी कि जैसे दादी को बहुत लाइट ही लाइट आ रही हो, करंट ही करंट आ रहा हो, जैसे बहुत पावर आ रही हो। उस समय ये अक्षर नहीं था कि विल पावर, ये नहीं दादी को समझ में आया कि बाबा इस समय अपनी सारी शक्तियाँ दादी को विल कर रहा है, लेकिन ये ज़रूर महसूस हुआ कि जैसे कोई बहुत करंट है और दादी भी बहुत हल्केपन का अनुभव कर रही थी। और बस उसी कुछ पलों के अंदर बाबा ने जैसे शरीर छोड़ा, मना आत्मा पंछी उड़ गई, पता ही नहीं चला। दादी कहती थोड़ी देर के बाद मैंने बाबा को पूछा, बाबा बाबा, तो किसी ने जवाब ही नहीं दिया, बाबा का कोई जवाब ही नहीं था। फिर जो आसपास वाले थे उन्होंने लिटाया, फिर जो परिवार का डॉक्टर था वो आया और उसने कहा बाबा तो उड़ चला। लेकिन जब उन्होंने ये बात भी कही तो वंडरफुल बात है कि दादी कहते, प्रकाशमणि दादी की ये बात है कि उन्हों को कोई हलचल नहीं थी, कोई व्यर्थ संकल्प नहीं था। और पूरी रात बैठ कर के दादी जी ने फिर सबको फ़ोन करके बताया कि प्रजापिता ब्रह्मा हमारा बाबा अव्यक्त हो गया है। और जब दादी उन्हों को ये बात बता रही थी फ़ोन करके, तो उसमें से कईयों को विश्वास ना हो, कई दादी को कहे कि दादी आप कैसी बात कर रही हो, पागल हो गई हो। तो दादी जी हर एक को कहे कि बस आप सब अपनी स्थिति का ध्यान दे करके जल्दी जल्दी मधुबन में आ जाओ, प्यारा बाबा हमारे साथ भी है लेकिन इस तन से न्यारा हो गया है। पर उन घड़ियों के अंदर जो एक ड्रामा की बहुत वंडरफुल प्यारी नोंद थी, उन घड़ियों के अंदर ब्रह्मा बाबा ने शरीर छोड़ने से पहले वो सारी शक्तियाँ दादी को और जो भी उस समय पर थे, वास्तव में जो आज के मुरली से समझ में आता है कि वो सब जो आदि रत्न थे और जो सेवा की आदि के निमित्त थे, माना जब सेवा शुरू हुई तो उस स्थापना के निमित्त थे, उन सबको बाबा ने उन अंतिम घड़ियों में अपनी सारी शक्तियाँ विल करी। और ब्रह्मा बाबा का इतना वंडरफुल पार्ट रहा कि जब बाबा आया थर्टी सिक्स में तो भी बाबा ने सब कुछ विल किया, लेकिन उस समय बाबा ने अपना तन, अपना मन, अपना धन, संबंध, संपर्क सब कुछ वो समर्पित किया। पर तब तक बाबा ने अपने पास इतनी शक्तियों को जमा नहीं किया था। लेकिन तैंतीस वर्ष के पुरुषार्थ के बाद, कर्मातीत बनने के बाद, फरिश्ता बनने के बाद, अब जो बाबा की कमाई थी, अविनाशी कमाई थी, वो सारे भी बाबा ने बच्चों को ट्रांसफ़र करके विल कर दी। क्योंकि वो जो शक्तियाँ बच्चों को मिली और वो सब दादियाँ भी अनुभव करती थी, वो प्रभु देन थी, प्रभु प्रसाद था। एक होती है विल पावर खुद की और दूसरी होती है जो हमें वरदान के रूप में मिली है। जो खुद की पावर होती है उसको भी हम जैसे विल पावर को बढ़ाने की मेहनत करते हैं ना, योग में बैठते हैं, बाबा से योग लगाते हैं, अपने अंदर शक्ति भरते हैं। लेकिन ये वाली शक्तियाँ जो थी, बाबा ने कहा ये वरदान था। और वरदान ऐसा होता है जिसके अंदर आत्मा को मेहनत का अनुभव नहीं होता, पुरुषार्थ का अनुभव नहीं होता। वो वरदान मिला तो उसको किसी पुराने तप और पुरुषार्थ के कारण ही है, लेकिन जब वो वरदान मिल जाता है उसके बाद उसको मेहनत अनुभव नहीं होती। जैसे भक्ति में भी क्या करते थे, बहुत तपस्या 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 के बाद कहते थे इस भक्त को ये वरदान मिला, पर वो वरदान की प्राप्ति होती तो उसकी मेहनत से ही थी। ऐसे हमारी जो दादियाँ थी उन्हों का भी विशेष पाठ है। ब्रह्मा बाबा के साथ उन्होंने भी साथ साथ राइट हैंड बनकर त्याग तपस्या का रोल निभा करके उस स्थिति पर पहुंची कि जब बाबा का रोल चेंज हो रहा था, बाबा का अब रोल शुरू होने वाला था साकारी से आकारी का, पता किसी को नहीं था पर वो रोल चेंज हो रहा था। और जो दादियाँ थी उसमें भी प्रकाशमणि दादी, मनमोहिनी दादी, जिन्हों को फिर बाबा ने निमित्त बनाया, उन्हों का पाठ था कि इस साकारी दुनिया में ये जो ब्राह्मण परिवार है, ये जो यज्ञ है, इसकी वृद्धि करना, इसको आगे लेकर के जाना। तो उन्हों का भी जो पाठ था उसके कारण बाबा ने वो सारी शक्तियाँ उनको विल करी। और इसलिए कभी-कभी अब जब दादियों के अनुभव सुनेंगे तो वो यही कहते हैं, हमें तो कभी मेहनत अनुभव नहीं हुई। और हम कई बार सुनकर वंडर खाते हैं कि हमें तो छोटी-छोटी बातों में इतनी मेहनत लगती है। हम जिस समय पर आए हैं, साधन भी है, सैल्वेशन भी है, इतनी टेक्नोलॉजी, इतना सब कुछ है, बने बनाए पर आए हैं, तो भी हमें मेहनत लगती है। और उस समय तो कुछ भी नहीं था।
जब सेवा का पाठ शुरू हुआ तो कुछ भी नहीं था। मनोहर दादी और कई दादियाँ अपने अनुभव में सुनाती हैं कि जब सेवा के लिए गई, नहीं पता कहाँ जाना है, ना खाने का पता, ना रहने का पता। वो सुनाते कैसे वो जमुना के घाट पर ऐसे बस चार दीवारी का छोटा सा अपना मकान भी नहीं कह सकते, कमरा सा था, और वो दो बहनें थी और उसमें जाकर के रह लिए, जबकि उसमें कोई सेफ्टी भी नहीं थी। कहा पूरी रात एक बहन पहरा देती थी, एक सोती थी, फिर वो दूसरा पहरा देती थी तो पहली वाली सोती थी। और ख़ुद अपने अनुभव में सुनाते हैं, मैंने उस टाइम वो कर लिया, आज मुझे कोई कहे वो करने के लिए तो मैं नहीं कर सकती। इतने ऑनेस्टी से दादी अनुभव में कहती है कि पता नहीं वो घड़ी और वेला क्या थी, वो कौन सी शक्ति थी कि हमने उस समय ऐसा ऐसा पाठ बजा लिया, लेकिन आज हमें वही कोई पाठ बजाने के लिए कहे तो हम नहीं बजा सकते। इतना दादी ने यहाँ तक कहा, माना वो पाठ बजाने के लिए जो शक्ति की आवश्यकता थी, क्योंकि सच में शक्ति चाहिए थी। आप खुद ही सोचो, दो दो कन्याएं सेवा पर निकल गए, कोई लखनऊ जा रहा है, कोई दिल्ली जा रहा है, कोई कानपुर जा रहा है, कोई अम्बाला जा रहा है। उस समय पर इन स्थानों पर सेवाएं शुरू हुई, कोई इनविटेशन नहीं, कोई स्थान नहीं, कोई सैल्वेशन नहीं, ये बहनें कोई पढ़ी लिखी नहीं, कोई नौकरी करने वाली नहीं, कोई हाथ में खुला धन नहीं, मेजोरिटी केवल टिकट के पैसे लेकर के निकले थे। जानकी दादी सुनाती ना, मेरे पास सिर्फ अहमदाबाद तक जाने के पैसे थे। उसके बाद बॉम्बे आने के लिए भी किसी मंदिर में भाषण किया, फिर किसी ने कहा हम आपके लिए क्या कर सकते हैं, तो दादी ने उसको कहा कि मुझे आप बॉम्बे की टिकट दिला दो। और उससे पहले वो बॉम्बे पहुँचे, बॉम्बे में ऑलरेडी प्रकाशमणि दादी सेंटर पर थे, तो बाबा ने पहले ही दादी को पत्र लिख दिया था, प्रकाशमणि दादी को, कि मेरी वारिस बच्ची आपके पास पहुँचने वाली है। तो बाबा को भी इन बच्चों पर इतना निश्चय था। तो चाहे जो स्थापना की आदि की आत्माएं हैं, वरना वो जब भट्टी बनी बाबा के साथ जो आत्माएं आई शुरुआत से, या जो सेवा के आदि आत्माएं बनी, उनमें से कुछ का तो दोनों का पाठ रहा, वो शुरुआत में भी बाबा के साथ थी और सेवा के आदि में भी उन्हों से ही शुरुआत हुई। तो वो सब आत्माओं को बाबा ने शक्तियाँ विल करी, जिसके कारण बहुत कम समय में बहुत वृद्धि हो गई। जब बाबा ने शरीर छोड़ा 69 में, बहुत थोड़े सेंटर थे, 100-200 सेंटर होंगे। और जब प्रकाशमणि दादी ने जब तक शरीर छोड़ा 2006 में, तब तक तो कितने हज़ारों सेंटर बन गए थे। माना बहुत कम समय में बहुत तेज़ी से एक्सपेंशन हुआ, वृद्धि हुई। पर वो सिर्फ हर एक की अपनी मेहनत से नहीं था, वो बाबा ने जो शक्तियाँ वरदान के रूप में दी थी उससे कार्य हुआ। लेकिन दूसरी बात जो बाबा ने कही कि बाबा ने तो शक्तियाँ विल करी, वरदान के रूप में बच्चों को दी, पर बच्चों की भी विशेषता थी जिसके कारण इतनी वृद्धि हुई। अब वो कौन सी दो विशेषताएं थी? पहली, किसी बच्चे ने क्यों, क्या, कैसे क्वेश्चन नहीं उठाया।
क्योंकि अब बाबा चला गया, अब वो सब बहनें तो आपस में समान हैं, लेकिन उसके बाद बाबा ने जिसको निमित्त बनाया, निमित्त को नहीं देखा, बाबा को देखा। ये नहीं देखा कि ये बोल रही है, ये देखा कि बाबा ने इनको निमित्त बनाया है, इसलिए बाबा ही बोल रहा है, कोई क्वेश्चन नहीं उठाया। और दूसरा, आपस में इतनी यूनिटी थी, एक ने कहा दूसरे ने किया। उस समय तो कहते ही थे ना प्रकाशमणि दादी और दीदी को देख करके कि ये दो शरीर और एक आत्मा है, दो हैं, लेकिन एक ने कहा दूसरे ने मानी, एक ने कुछ कह दिया, समझो प्रकाशमणि दादी ने कुछ कह दिया, उसके बाद दीदी अपनी बात नहीं कहेंगे, वो कहेंगे दादी ने कहा ना, अभी जो दादी ने कहा वही करना है। माना एक दूसरे के प्रति इतना सम्मान, इतना एक्सेप्टेंस, दो विशेषता, माना जो यूनिटी थी बहुत ज़्यादा, और दूसरा किसी ने क्यों क्या के क्वेश्चन में नहीं गए, हर एक ने कहा इनको बाबा ने निमित्त बनाया है, बाबा बाबा कहा, बाबा को देखा, इसलिए कार्य बहुत तेज़ी से वृद्धि को प्राप्त किया। और वो विशेषता आज भी वही हमें धारण करनी है। आज भी जो बैठे हुए हैं, जिन्हों को बाबा ने कोई ना कोई निमित्त बनाया है, कोई सीट दी है, भले वो परफेक्ट नहीं होंगे, उस समय पर भी नहीं थे, आज भी नहीं थे, पर उस समय पर भी जैसे किसी ने क्वेश्चन नहीं किया, ऐसे आज भी कोई क्वेश्चन नहीं। बुद्धिवानों के बुद्धिवान ने इन्हों को इस कार्य के लिए निमित्त बनाया है। हमारी बुद्धि बुद्धिवानों के बुद्धिवान से ज़्यादा शक्तिशाली तो नहीं है। चलो इसके अंदर कोई कमी कमज़ोरी है, बाबा को पता है, बाबा संभालेगा। बाबा ने निमित्त बनाया है तो क्वेश्चन मार्क नहीं उठना चाहिए। और एक ने कहा दूसरे ने मानी, वो तो हर परिवार में आवश्यक है, तभी संस्कारों की रास होगी और कार्य के अंदर तीव्रता आएंगी, नहीं तो कॉन्फ्लिक्ट, ईगो, मैं राइट आप रॉन्ग, तो ईगो में आर्ग्यूमेंट होगा, कॉन्फ्लिक्ट होगा, झगड़ा होगा। अगर जब ऐसा किसी भी सेंटर का वायुमंडल होगा, कॉन्फ्लिक्ट कॉन्फ्लिक्ट ऐसा वायुमंडल होगा, तो किस आत्मा को आकर के वहाँ पर सुकून मिलेगा? हम ज्ञान भी सुनाएंगे तो बोल में बल नहीं होगा, वायुमंडल के अंदर शक्ति नहीं होगी, इसलिए फिर उस एक छोटे सेवा केंद्र की भी कई बार वृद्धि नहीं हो पाती है। तो हम सब अपने अपने सेंटर पर भी चेक करें, चाहे दो चार भी हैं, पाँच हैं, दस हैं, पहले तो जो वहाँ के निमित्त आत्मा है, बाबा ने इसको बनाया, बाबा ने इसको चूज़ किया, बाबा ने किसी विशेषता को देख करके इस आत्मा को इस कार्य के निमित्त बनाया, मुझे क्वेश्चन करने का कोई हक नहीं है। और दूसरी बात, एक ने कहा दूसरे ने मानी, बाबा कहते हैं हर एक अपनी बात भले कहे, सभ्यता से आपको जो कहना है कहे, लेकिन फिर आखिर कहीं ना कहीं मालिक और बालक का बैलेंस होना चाहिए। फिर एक ने कहा, दूसरे ने मानी, कहाँ झुकना है, कहाँ बोलना है, कहाँ चुप रहना है, कहाँ सहन करना है, कहाँ एक्सेप्ट करना है, वो वाली शक्तियाँ अगर नहीं होंगी तो सेंटर के वायुमंडल के अंदर भी हारमोनी नहीं होंगी। तो इसके कारण जो उस समय की सेवाएं थी वो बहुत तेज़ी से आगे बढ़ी, क्योंकि दादियों का आपस में बहुत प्यार था, बहुत हारमोनी थी, बहुत यूनिटी थी। आपस में जब दोनों तीनों दादियां बातें भी करती थी ना, it's a soul conscious talk, माना एक दूसरे के प्रति बहुत बहुत सम्मान। कई बार टॉक शोज होते थे, टॉक शो में किसी ने सवाल पूछा, एक आंसर देकर दूसरे को पूछती थी, दादी मैंने ठीक बोला ना, आपको कुछ उसमें ऐड करना है, आपको क्या लगता है, आपकी क्या मत है। तो जैसे आपस में एक बहुत सुंदर हारमोनी, फ्रेंड की तरह रहे, कभी भी ऊपर नीचे का भान ही नहीं था। गुलजार दादी को एक बार पूछा था कि दादी आप में से बड़ा कौन है, प्रकाशमणि दादी, गुलजार दादी, जानकी दादी में कौन बड़ा है? तो दादी ने बहुत सुंदर जवाब दिया कि, अम, हाइट में मैं बड़ी हूँ, पद में मैं बड़ी हूँ, उम्र में जानकी दादी बड़ी है और ओहदे में प्रकाशमणि दादी। माना हर चीज़ में इतना लाइट, उनको कभी भी इस चीज़ का भान नहीं होता था कोई सीनियर जूनियर कुछ नहीं, हम सब समान हैं, हम सब निमित्त हैं, हम सब का पार्ट है और हम सबको मिलकर यूनिटी में आगे चलना है, तो ही हम बाबा का नाम प्रत्यक्ष कर सकेंगे। इसलिए बाबा ने कहा आज के दिन बच्चे तो बाबा को प्यार की मालाएं पहना ही रहे हैं, पर बाबा बच्चों की कमाल के गुणगान गा रहे हैं कि बच्चों ने भी कमाल करे। किसी ने भी नहीं सोचा था इतना समय पाठ चलना है, क्योंकि 69 में बाबा अव्यक्त हुआ, 2000 की मुरली है। और बाबा ने कहा देखो इतना समय अव्यक्त पाठ चलना था, क्योंकि डबल विदेशी बच्चों को भी आना था। उन्हों रचना ही बाबा के अव्यक्त होने के बाद हुई है। इतने बड़े-बड़े हॉल बनने थे, विदेशों से बच्चों को आना था, ये सारा पाठ चलना था। तो हम भी जब इस सारे पाठ को देखते हैं तो कहते हैं ओहो प्रभु तेरी लीला अपरंपार, क्योंकि ब्रह्मा बाबा का पाठ बहुत ही शुरू से अलग रहा। बाबा ने कहा ब्रह्मा का पाठ शुरू से त्याग का था और बच्चों का पाठ भाग्य का था। शुरुआत में भी त्याग की मूर्ति, तप की मूर्ति पहले ब्रह्मा बाबा बना। और बहुत स्पष्ट बाबा ने कहा बच्चे त्याग वो नहीं है कि आपके पास कुछ है ही नहीं और आपने छोड़ा।
या समय और सर्कमस्टेंस के अनुसार छोड़ा। समय ऐसा था, सर्कमस्टेंस ऐसा था कि मुझे उससे वैराग आ गया और मैंने छोड़ दिया, दुख की बात थी इसलिए मैंने छोड़ दिया। नहीं, लेकिन ब्रह्मा बाबा का कोई ऐसी बात नहीं थी। पहचाना, शिव बाबा को पहचाना और सबसे पहला कदम समर्पणता का उठाया, सब कुछ त्याग किया। तन मन धन संबंध संपर्क, यहाँ तक कि परिवार को भी पूरा का पूरा परिवार सहित यज्ञ में बाबा स्वाहा हो गया, त्याग की मूर्ति। और फिर यज्ञ में चाहे बेगरी पाठ चला, धीरे धीरे वो पाठ पूरा हुआ, संपन्नता भी आने लगी, लेकिन फिर भी बाबा ने कभी भी अपना कमरा नहीं छोड़ा। यज्ञ में जब धीरे धीरे कंस्ट्रक्शन हुआ, पांडव भवन में आज भी आप देखेंगे वो इंद्रप्रस्थ वाली बिल्डिंग बनी, ट्रेनिंग सेंटर तो बाद में बना। तो सबने कहा बाबा बस अभी आप इस नए मकान में आ जाओ, क्योंकि बाबा का कमरा बहुत छोटा सा था, टीन की छत थी, बारिश में लीकेज होती थी। तो भी बाबा कहता था नहीं बच्चे, ये मकान तो बाबा ने बच्चों के लिए बनवाया है, बाबा तो इस पुराने कमरे में ही रहेगा, जैसे शिव बाबा इस पुराने तन में आता है, अपवित्र तन में आता है, पतित तन में आता है, ऐसे ये बाबा भी अंत तक इस पुराने कमरे में ही रहेगा। कोई नई वस्तु भी लाता था ना, चादर है कुछ है, बच्चों के लिए रख दो, बच्चों के लिए रख दो। कोई बहुत प्यार से बाबा के लिए कोई स्वेटर बुन कर लाता था, बाबा एक दिन के लिए पहन लेता था, उसको खुश करने के लिए, उसको सम्मान देने के लिए। फिर उतार कर कहता था स्टॉक में रख दो, बच्चे आएंगे ना सर्दी के दिनों में, किसी के काम में आ जाएगा। तो सब कुछ बच्चों के लिए। अंत तक बाबा का जो पाठ था त्याग का और तपस्या का, उससे जो सेवा हुई, क्योंकि त्याग तप की मूरत, गीत भी बाबा के लिए तो बहुत सुंदर बने हुए हैं कि वो ऐसी त्याग तप की मूरत थी कि प्रभु की सीरत उनके द्वारा दिखाई देती थी। और फिर वो घड़ी जब आई जब पाठ बदला, बाबा जो कई बार कहता है ब्रह्मा बाबा घर नहीं गया, सिर्फ कमरा बदला और कपड़ा बदला। साकारी दुनिया से आकारी दुनिया, और ये जो चोला था हड्डी मांस के चोले से फरिश्ते का शरीर। और फिर सेवा हुई संकल्प शक्ति से, क्योंकि जब आपको फरिश्ता शरीर है तो आपको देह का बैरियर नहीं, देह का बंधन नहीं, समय का बंधन नहीं, कई सारे बंधनों से जब आत्मा मुक्त हो गई तो सेवा की जो स्पीड है वो फास्ट हो गई। और उसके बाद आप देखें विदेश के बच्चों का भी आना शुरू हुआ, वृद्धि बहुत फास्ट होने लगी, क्योंकि सबको संकल्प टच होने लगा। अंदर में लोग ढूंढने लगे, विदेश के भी जो आदि की आत्माएं जैसे वो ढूंढ रही हो, भगवान आ गया है, कहाँ है। किसी को ब्रह्मा बाबा का साक्षात्कार होता था, कोई फिर ढूंढने निकलता था ऐसे सफ़ेद वस्त्र वाला कहाँ है। किसी को स्वप्न में दिखाई दे रहा है, किसी को साक्षात्कार हो रहा है, कोई उसकी पेंटिंग बना रहा है, और सब ढूंढ रहे हैं कहाँ है कहाँ है। फिर किसी को अचानक कोई चित्र दिखता है, किसी को एग्जीबिशन में दिखाई देता है, कोई एकदम सेंटर पर आता है। बहुत वंडरफुल पाठ चले।
और वो वंडरफुल पार्ट क्यों चले? क्योंकि वो संकल्प शक्ति से जन्म हुआ। जो विदेश की आत्माएं हैं उन्हों का जन्म संकल्प शक्ति से हुआ और बाबा ने उनको अव्यक्त पालना दी। दादी जानकी कई बार सुनाती है कि जब विदेश की सेवाओं के लिए निकली तो बहुत उनको अंदर में लगता था, हमें तो बहुत पालना मिली है, इन्हों को कौन पालना देगा। पर थोड़े समय के बाद उन्होंने महसूस किया कि बाबा क्योंकि गया नहीं है तो आज भी अव्यक्त रूप से इन बच्चों की पालना कर रहे हैं। और इसलिए एक बार गुलजार दादी ने डबल विदेशियों को पूछा था, आपने तो ब्रह्मा बाबा को देखा नहीं है, ऐसे बाबा ने, दादी ने उन्हों को कहा। तो उसमें से एक ने उठ करके कहा, दादी आप ऐसा क्यों कहते हो कि हमने ब्रह्मा बाबा को देखा नहीं है? और उन्होंने कहा, दादी आपने तो इन आंखों से देखा है, ये आंखें तो फिर भी कभी-कभी धोखा खा सकती हैं, हमने तो Baapdada को अनुभव की आंख से देखा है और अनुभव की आंख तो कभी धोखा नहीं खा सकती। कहते ना ये आंखें फिर धोखा खाती है, पर अनुभव की जो आंख है उसका जो छाप दिल पर पड़ता है वो कभी कभी भी आप उसको भूल नहीं सकते। तो फिर सब दादियों को भी महसूस हुआ कि ब्रह्मा बाबा आज भी हमारे साथ भी है और जिन आत्माओं का 69 के बाद अलौकिक जन्म हुआ, नया जन्म हुआ, बाबा आज दिन तक भी उनकी पालना कर रहा है और आज भी कर रहा है। और उस त्याग और तपस्या और सेवा से एक और चीज़ जो हुई, मधुबन की भूमि ऐसी वो शक्तिशाली भूमि बन गई कि ऐसा तीर्थस्थान पूरे विश्व के अंदर कोई नहीं है। तो वो जो स्थान है माना उसमें ब्रह्मा बाबा और बच्चों की तपस्या का बल है, इसलिए कोई भी मधुबन जाता है उसको विशेष अनुभव ज़रूर होते हैं। हर एक को महसूस होता है यहाँ योग लगाना नहीं पड़ता, यहाँ सहज लोग लग जाता है। ऐसा शक्तिशाली वायुमंडल है कि वहाँ बैठते ही लोगों का व्यर्थ खत्म हो जाता है। नए नए भी जाते हैं, बाबा ने कहा भले ज्ञान ना समझे पर हर एक को अलौकिक शांति, अलौकिक खुशी की अनुभूति होती है। कितने ऐसे हैं क्योंकि उस भूमि के अंदर हम कहेंगे ना, अच्छा आप कॉन्फ्रेंस के लिए जा रहे हो, चलो पांडव भवन नहीं, ज्ञान सरोवर या नीचे भी, तो कहेंगे यहाँ आप अंदर में कोई भी प्रकार का एडिक्शन जिनको होता है, थोड़े दिन के लिए शराब सिगरेट नहीं पी सकते, तो कहेंगे हमें जाना ही नहीं है, हम तो इसके बिना रह ही नहीं सकते। हम उनको कहेंगे आपको इसकी आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी, उस भूमि में ऐसा मैजिक है, जादू है। कहते नहीं हम इसके बिना रह ही नहीं सकते। फिर उनको कहेंगे कोई बात नहीं, अगर बहुत ज़्यादा आपको मुश्किल हो तो आप कैंपस के गेट के बाहर जा कर के करके आ जाना। तो कहते हैं अच्छा ठीक है, इतनी छुट्टी मिलती है तो तैयार हो जाते हैं। लेकिन खुद ही आकर के अपना अनुभव सुनाते हैं कि हमने तो 4 दिन में, 5 दिन में एक बार भी हमें स्मोक करने की दिल नहीं हुई। और ही कहेंगे हमें तो बहुत अच्छी नींद आई, ऐसी नींद तो हमें कभी जीवन में आई नहीं जितनी सुकून की नींद आई। तो नए लोग भी भले ज्ञान को नहीं समझें पर उस अलौकिक, उस शक्तिशाली वायुमंडल का अनुभव करते हैं।
उनको भी लगता है कि मेरी ये आदत छूट गई। ज्ञानी को लगेगा मेरा संस्कार छूट गया, मेरा कर्म बंधन कट गया। इस बार मैं मधुबन गया था, मुझे लगा मेरा ये वाला कर्म बंधन कट गया। मैं वहाँ जब मैंने तपस्या करी, कटता तो याद से ही है, लेकिन होता क्या है, यहाँ हमारी इतनी याद शक्तिशाली नहीं होती। वहाँ जब हम बहुत शक्तिशाली योग का अभ्यास करते हैं, योग भट्टी करते हैं, बाबा की याद में मग्न रहते हैं, ज्वाला स्वरूप योग करते हैं, तो कोई ना कोई हमारा अटका हुआ कर्म बंधन, पुराना संस्कार जैसे खत्म हो जाता है, स्वाहा हो जाता है। तो ऐसी भूमि बनाई जिससे और सेवा की वृद्धि हुई। तो बाबा कहते जैसे ब्रह्मा बाबा ने त्याग और तपस्या से सेवा करी, ऐसे आप भी सेवा करो। भिन्न भिन्न तरीकों से सेवा करते हैं, उसका विस्तार तो हो रहा है, लेकिन अब संकल्प शक्ति से सेवा करो। संकल्प शक्ति से श्रेष्ठ वायुमंडल बनाओ कि उस वायुमंडल में आते ही कोई आत्मा को परिवर्तन अनुभव हो। जैसे साइंस इतना प्रभाव दिखाती है, साइंस में कैसे लोगों को तुरंत तुरंत अनुभव होते हैं ना, फिर उससे अडिक्ट हो जाते हैं, क्योंकि साइंस प्रूव करके दिखाती है। लेकिन साइंस का जन्म भी तो साइलेंस के बल से होता है। तो साइलेंस की शक्ति क्या है? साइलेंस की शक्ति माना श्रेष्ठ संकल्पों की शक्ति। साइलेंस पावर क्या है? जिसके अंदर साइलेंस पावर है माना उसका मन कम सोचता है और बहुत हाई क्वालिटी के संकल्प करता है। कम सोचता है और बहुत हाई क्वालिटी के संकल्प, श्रेष्ठ संकल्पों की रचना करता है, जिसके वाइब्रेशन से एक ऐसे वायुमंडल का निर्माण होता है जिसमें आत्माओं को आते ही कुछ परिवर्तन का अनुभव होता है। माना ज्ञान जब हम सुनते हैं तो वो लोगों की बुद्धि तक पहुंचता है, लेकिन वायुमंडल की जो कशिश है वो उनके दिल को छूती है। वो कहते हैं ज्ञान तो हमें समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन हमें यहाँ आकर के अच्छा बहुत लगता है। खास जो बहुत आत्माएं लॉजिकल, रैशनल, साइंटिफिक वाली होती है, उनको शुरू में ज्ञान की बातें समझ में नहीं आती, लेकिन फिर भी कहते हैं कुछ तो है यहाँ पर, कुछ तो है। वो वाइब्रेशन वायुमंडल को आत्मा अनुभव तो करती है ना। बुद्धि ज्ञान को रिजेक्ट कर रही होती है और दिल को जब सुकून मिल रहा होता है तो दिल उसकी तरफ खिंच रहा होता है, क्योंकि दिल अनुभव कर रहा है कि ये सुकून तो मैंने कभी अनुभव नहीं किया। बहुत जीवन में कमाया, पोजीशन की प्राप्ति करी, बहुत कुछ नाम मान शान धन सब, लेकिन ऐसा वाला सुकून नहीं मुझे मिला जो यहाँ बैठकर मिल रहा है। लेकिन उस वायुमंडल के अंदर त्याग और तपस्या का बल है, और वो कैसे हुआ? एकाग्रता की शक्ति।
हमारी एकाग्रता की शक्ति, हमारी इतनी एकाग्रता है कि हमारा मन हलचल में नहीं है। खास जो सेवा केंद्र पर रहने वाली आत्माएं हैं, सेवा करने वाली आत्माएं हैं, आने वाले स्टूडेंट हैं, कितनी हमारी जिम्मेवारी है। हमारी अचल अडोल स्थिति उस वायुमंडल का निर्माण करती है जिसमें अनेक आत्माएं आकर के सुख का अनुभव करती हैं। लेकिन अगर हम रहने वाले, सेवा करने वाले ही हलचल में होंगे, व्यर्थ चिंतन होगा, पर चिंतन होगा, एक दूसरे के प्रति भी पर चिंतन होगा, सेवा केंद्र पे हो जाता है, कोई बड़ी बातें तो नहीं है, चाहे वो घर है, सेवा केंद्र है, तो उसके वायुमंडल के अंदर वो बल नहीं आता, फिर वो विकसित नहीं होता। फिर हम बाबा को कहेंगे बाबा यहाँ की धरनी तो बहुत कठोर है आदि, पर बाबा कहते हैं वृत्ति से वायुमंडल बनाओ तो धीरे धीरे उस स्थान की वृद्धि होनी ही है, क्योंकि वायुमंडल का जो अनुभव है उसको कोई निगेट नहीं कर सकता, वो दिल की गहराई तक पहुंचता है। सुने हुए पर डिबेट कर सकता है, लेकिन जो समा गई चीज़ अंदर, एक होता है दवाई खानी है, एक है जो ब्लड में ही चली गई उसने तो असर करना ही है ना। अब वो चली गई अंदर तो उसका जो एक्सपीरियंस है वो उनको बार बार खींचता है, वहाँ जाना है, वहाँ जाना है, वो सुकून उनको वहाँ पर खींचता है। तो ऐसे अपने त्याग और तपस्या से, एकाग्रता की शक्ति से, श्रेष्ठ संकल्पों से ये मेहनत हमें करनी है, ऐसा परिवर्तन के वायुमंडल को क्रिएट करना है। हम हलचल में होंगे, वायुमंडल हलचल वाला होगा, आने वाली आत्मा को कुछ अनुभव नहीं होगा। हम अचल अडोल होंगे, हमारे वाइब्रेशन से ऐसा वायुमंडल होगा कि आने वाली आत्मा को कुछ परिवर्तन का अनुभव होगा। तो बाबा ने कभी ऐसी सेवा करो, क्योंकि सारा आप ही का तो परिवार है और कितनी दुखी आत्माएं हैं। बाबा कहते हैं आपको उनकी आवाज़ नहीं सुनाई देती, कितना चिल्लाते हैं, आप ही की तो बिरादरी के हैं और आप ग्रेट ग्रेट ग्रैंडफादर के बच्चे हो। ग्रेट ग्रेट ग्रैंडफादर माना ब्रह्मा बाबा के बच्चे हो। ब्रह्मा बाबा जो धर्म पिताओं का भी पिता है, क्योंकि बाबा ने कहा धर्म भी तो इस समय तमो प्रधान है। पहले आत्माओं को अपने अपने धर्म से भी कुछ कंफर्ट मिलता था। द्वापर और कलयुग में इन धर्मों ने बहुत सपोर्ट किया है। तब ये धर्म सतो प्रधान थे। किसी के जीवन में जब कोई दुख की घटना आती थी तो इन धर्म के स्थान पर ही तो जाते थे ना। कोई गुरुद्वारे जा रहा है, मंदिर जा रहा है, चर्च जा रहा है, कहीं भी जाता था। वहाँ जो धर्म की आत्माएं होती थी, कहीं प्रीस्ट है, मौलवी है, कोई जो भी है, वो इतनी सात्विक आत्माएं होती थी कि उनसे बहुत सुख की अनुभूति होती थी, हिम्मत, करेज, सपोर्ट मिलता था। अब धीरे धीरे वो धर्म, धर्म की आत्माएं सब तमो प्रधान हो गए। वो खुद ही भगवान को ढूंढ रहे हैं, उनकी खुद की बैटरी भी डिप्लीट हो गई है। तो बाबा ने कहा आप ग्रेट ग्रेट ग्रैंडफादर के बच्चे हो, वरना ग्रेट ग्रेट ग्रैंडफादर कौन है? ब्रह्मा बाबा, आदि पिता, धर्म पिताओं का भी पिता, उन्हों का उद्धार करने वाला भी शिव बाबा ने उनके द्वारा उनका भी उद्धार किया, सबका, सर्व का उद्धार किया। तो उनके आप बच्चे हो, उनकी बिरादरी के हो, रहम दिल हो, तो अभी ऐसा वायुमंडल क्रिएट करो कि हर एक को उस चीज़ का अनुभव हो। बेचारे बाबा ने कहा बहुत चिल्लाते हैं, फिर चिल्लाते चिल्लाते वो भी चुप हो जाते हैं, क्योंकि उन्हों को भी जब कोई प्राप्ति नहीं होती तो अलबेले हो जाते हैं। फिर कहते हैं भगवान है ही नहीं, याद करना ही छोड़ देते हैं। नहीं तो पहले भक्त आत्माओं को, इष्ट देवताओं को, कुल देवी को कितने प्यार से याद करते हैं, पर कई बार प्राप्ति नहीं होती तो फिर छोड़ देते हैं। जैसे हाँ, एक बारी कोई तो अनुभव सुना रहा था कि वो किसी अनाथ आश्रम में गए, तो वहाँ पर हॉल में अस्सी बच्चे थे। अब अस्सी बच्चे किसी हॉल में हो तो कितनी आवाज़ होनी चाहिए, लेकिन उस हॉल में कोई आवाज़ नहीं थी और वो छोटे बच्चे थे, वरना दो चार मास से लेकर के चार पाँच साल तक के बच्चे होंगे या उससे भी छोटे, और बहुत सन्नाटा था, लेकिन वो स्वीट साइलेंस नहीं थी, जैसे बड़ा दर्द वाला साइलेंस था, डेड साइलेंस था। तो बहन ने वो अनाथ आश्रम की जो जो इंचार्ज थी उसको पूछा, अस्सी बच्चे एक हॉल में हैं पर इतना सन्नाटा क्यों है? तो कहा ये बच्चे शुरू में तो बहुत रोते थे, पर क्योंकि इनको चुप कराने वाला कोई नहीं था तो इन्होंने रोना बंद कर दिया। अब ये समझ गए हैं कि हम रोएंगे भी तो भी कोई हमें चुप कराने नहीं आएगा, इसलिए अब ये रोते ही नहीं हैं। लेकिन रोते नहीं हैं पर अंदर से सुखी नहीं हैं, क्योंकि वो साइलेंस डेड साइलेंस था, सन्नाटा, दर्द दर्द दर्द। ऐसे ही वो आत्माएं पहले तो बहुत चिल्लाती हैं, फिर चिल्लाना भी बंद कर देती हैं, पर इसलिए बंद नहीं करती क्योंकि उनको कोई सहारा मिल गया है, वो इसलिए बंद कर देती हैं क्योंकि उनको कोई सहारा मिला ही नहीं। और फिर वो कह देती है भगवान जैसा कोई है ही नहीं, क्योंकि अगर होता तो कोई इतना दुनिया में दुख थोड़ी ना होता, दुनिया की हालत थोड़ी ना ऐसी होती। तो बाबा ने कहा वो आपको बुला रहे हैं, आपका फ़र्ज़ है अपनी संकल्प शक्ति से उन आत्माओं के दुख दूर करके अंदर में भावना हो कि इन्हों के भी सुख के दिन आ जाएं। जैसे ब्रह्मा बाबा ने सेवा करी संकल्प शक्ति से, लास्ट में तो आप देखो ब्रह्मा बाबा कहीं बाहर गया ही नहीं लास्ट के तीन चार पाँच साल, एक स्थान पर बैठकर अपनी संकल्प शक्ति से बाबा ने सारे विश्व की सेवा करी। और इसीलिए दूर दूर तक आत्माओं को ब्रह्मा बाबा का साक्षात्कार हुआ। कोई बाबा वहाँ गया थोड़ी ना था, लेकिन अपने संकल्प पावर से ही सारे विश्व की सेवा करी। वो सेवा अब हमें करनी है, क्योंकि ब्रह्मा बाबा को बाबा ने कहा शुरू से उमंग था, घर जाने का भी उमंग था, कर्मातीत बनना है, घर जाना है, घर की चाबी चाहिए। ऐसे बाबा ने कहा आपको घर जाने का उमंग है, एवर रेडी है? अब हम सब कह देंगे हाँ हाँ बाबा हम एवर रेडी हैं, लेकिन किस में एवर रेडी? त्याग, तपस्या, सेवा।
सब विकारों का त्याग, पुरानी दुनिया का त्याग किया है, तपस्या से अपने आप को प्योर बनाया है और सेवा करी है। अकेले जाएंगे कि जब विश्व पर राज्य करना है तो अपनी प्रजा भी तैयार की है, क्योंकि आप कहेंगे हम तैयार हैं, पर बाबा ने कहा अपने साथियों को भी तैयार किया है कि आप अकेले चलेंगे। तो हम कहेंगे ब्रह्मा बाबा भी तो अकेला चला गया था। तो आश्रय बाबा ने कहा देखो ब्रह्मा बाबा कहीं नहीं गया था, ब्रह्मा बाबा तो आज भी बच्चों की पालना कर रहा है, सेवा कर रहा है, कहीं नहीं गया था, केवल पाठ बदली हुआ था। घर साथ में ही जाएंगे, राज्य करने भी साथ में जाएंगे, बाबा अकेला आपको छोड़ करके नहीं गया, साथ था, साथ है और सदा साथ रहेगा। लेकिन केवल वृद्धि का कार्य फास्ट हो सके, प्रत्यक्षता का नगाड़ा बज सके, बच्चे जल्दी जल्दी आकर अपना वर्षा ले सकें, कम से कम आदि की 9 लाख और सतयुग के अंत तक 33 करोड़ आत्माएं तो तैयार हों, तभी तो घर के दरवाजे खुलेंगे। इतने तो प्यार से तैयार होने चाहिए, बाकी तो बाबा ने कहा मार खा करके जाएंगे, पर इतनी आत्माओं को तो अपने अंदर दैवी संस्कारों की धारणा करनी है, तो इतना पाठ चलना ही था। बाबा ने कहा आपकी एडवांस पार्टी भी कहती है ये जल्दी जल्दी प्रत्यक्षता का नगाड़ा बजाएं तो हम सृष्टि की स्थापना के कार्य के निमित्त बने। इस लाइन में भी बहुत राज समाया हुआ है, क्योंकि सृष्टि की स्थापना, नई दुनिया की स्थापना, माना नई दुनिया की जो आत्माएं होंगी, बाबा ने कहा उनका जन्म योग बल से होगा, विकारों की पैदाइश नहीं होगी। तो योग बल से कौन जन्म दे सकता है? जो योगी आत्मा है। तो ये जो एडवांस पार्टी की आत्माएं हैं, जो जहाँ पर भी हैं, इन्हों का भी पाठ होगा कि जो आने वाली दुनिया की निमित्त आत्माएं हैं उन्हों को पहले जन्म देना, क्योंकि इनके अंदर ही तो वो पावर है योग बल से जन्म देने की। ये जन्म देंगे, इनका ये वाला पाठ पूरा होगा, फिर ये भी शरीर छोड़ेंगे, घर जाएंगे, और फिर इन्हों का भी जो जन्म होगा वो योग बल से होगा। तो ये भी जो गुप्त कार्य चलना है, चलना तो है ही ना। जब वो पूरी राजधानी की स्थापना होनी है, उसमें हर एक का जन्म योग बल से होना है। जन्म देने वालों ने भी घर जा कर के फिर योग बल से जन्म लेना है। कैसे कैसे पूरा होगा तो बाबा बहुत डिटेल नहीं बताता, पर ये तो होगा ही। तो वो कहते हैं प्रत्यक्षता का नगाड़ा बचे तो हम भी सृष्टि की स्थापना का जो कार्य है उसकी शुरुआत करें। और फिर सबने कहा डेट फिक्स करो। जैसे हर चीज़ की डेट फिक्स करते हैं, बिना डेट फिक्स करे तो कोई कार्य होता ही नहीं है। एक ट्रेनिंग होगी, कोई कॉन्फ्रेंस होंगी, मेला होगा, ऐसे बाबा ने कहा संपन्नता की भी डेट फिक्स करो, प्रत्यक्षता की भी डेट फिक्स करो, जल्दी जल्दी एवर रेडी बनो। तो बहुत वंडरफुल मुरली थी जिसमें ब्रह्मा बाबा का त्याग, उन्हों की तपस्या, उससे होने वाली बेहद की सेवा, फिर कैसे उन्होंने बच्चों को अपनी शक्तियाँ विल करी और बच्चों ने उन शक्तियों को बहुत अच्छे से यूज़ किया। नहीं तो कभी-कभी आप किसी को बहुत अच्छी चीज़ दे सकते हो, पर ज़रूरी थोड़ी ना है वो उसका अच्छा यूज़ करेंगे।
उदाहरण के तौर पर जैसे फ़ोन है, कितनी अच्छी साधन है, लेकिन यूज़ करने वाली कमज़ोर आत्माएं हैं तो उसकी गुलाम बन गई हैं। आज का जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, बनाने वाले कहते हैं अगर हम इसका सही यूज़ करें तो हम सतयुग क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन उन्होंने कहा जिनके हाथों में ये जाएंगे वो बहुत कमज़ोर आत्माएं हैं। वो ये नहीं पूछेंगे कि हम दो देश इकट्ठे मिलकर के कैसे रह सकते हैं, वो एआई से ये क्वेश्चन पूछेंगे कि हम इसके ऊपर कैसे जीत प्राप्त कर सकते हैं। और वो एआई इतना पावरफुल है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, वो आपको दोनों बातें बता सकता है। वो ये भी बता सकता है कि इकट्ठे मिलकर के कैसे रहना है, वो ये भी बता सकता है कि आप क्या करो जो आप सामने वाले पर जीत प्राप्त करो। उसके पास तो बहुत इन्फॉर्मेशन है, लेकिन पूछने वाला ही उसका सदुपयोग नहीं करेगा, वो ही उसका गलत यूज़ करेगा। और हमने केसेस देखने भी शुरू कर दिए ना, लोगों ने उसका बेनिफिट लेने से ज़्यादा उसका गलत यूज़ करना शुरू किया। तो कई बार केवल सिद्धि मिल जाना काफ़ी नहीं होता, लेकिन उस सिद्धि का सदुपयोग करना। हिस्ट्री में ये चीज़ बहुत देखी गई है कि सिद्धि मिलने वालों को अभिमान आ जाता है और फिर वो अपनी सिद्धि को गलत कार्य के लिए यूज़ करना शुरू कर देते हैं और फिर उनकी गिरावट होती है। ऐसे ही बाबा ने अपनी प्राप्त की हुई शक्तियाँ बच्चों को दे दी, सिद्धि दे दी, लेकिन बच्चों ने भी बहुत जिम्मेवारी से उस सिद्धि से, उन शक्तियों से सफलता को प्राप्त किया। स्व के भी सफलता और सेवाओं में भी सफलता को प्राप्त किया। इसलिए बाबा ने उनकी कमाल के गुणगान गाए कि उन्होंने उसका कोई गलत यूज़ नहीं किया, लेकिन सब ने त्याग तपस्या के मूर्त बन करके सफलता को प्राप्त किया। तो बहुत वंडरफुल मुरली थी जिसका सार था कि हमें भी एकाग्रता की शक्ति से, संकल्प शक्ति से श्रेष्ठ वायुमंडल बनाना है। फिर राजस्थान की सेवा का टर्न था, कुछ एक दो तीन बातें उसमें भी बहुत अच्छी थी। पहले तो बाबा स्वमान बढ़ाता है कि राजस्थान वाले राजे लोग निकाले, प्रजा क्वालिटी नहीं, राजा क्वालिटी। बाबा ने कहा बिजनेसमैन आदि की सेवा करो, क्योंकि जब घर का आधार आ जाता है तो उसके पीछे बहनों को आना सहज हो जाता है। राजस्थान हमेशा से वो स्थान रहा है जिसके अंदर विमेन एम्पावरमेंट थोड़ी स्लो रही है, इसलिए हमेशा अगर वहाँ का मुख्य आ जाता है तो बहनों को आना सहज हो जाता है, नहीं तो बहनों के लिए घर से निकलना, पढ़ाई, एजुकेशन वो इतना सहज नहीं रहा है। थोड़ा सा वो स्थान, वो भूमि में स्लो ग्रोथ हुई है सारे भारत के मुकाबले में। और इसीलिए बाबा ने कहा कि वहाँ के अगर बिजनेसमैन आ जाते हैं तो बहनों का आना सहज होगा। और क्योंकि राजस्थान में ये भी थोड़ा पाठ चला कि कई लोग नाराज़ भी हो गए थे, नई बातें थी, नया आ, संस्था थी, सबको डर रहता था जैसे ये अपना शासन बना लेंगे, ये यहाँ पर राज्य करेंगे, तो कहीं उन्हें सहयोग दिया, कहीं उन्हें नहीं दिया, कहीं उन्हें विघ्न भी डाला। पर बाबा ने कहा बच्चे आप सब आत्माओं को समझकर, उनकी नब्ज़ को देखकर सबको राज़ी करो।
सब ज्ञान नहीं सुनेंगे, लेकिन उनकी नब्ज को देखो, शांति तो सबको चाहिए, सुख तो सबको चाहिए, और कुछ नहीं तो सम्मान तो सबको चाहिए। जिसको जो चाहिए वो राज़ी करो, उनको वैसे राज़ी करो, राज को समझ कर उस आत्मा को क्या चाहिए। किसी को पानी चाहिए तो उसको छप्पन प्रकार का भोजन भी उसके लिए बेकार है। उस आत्मा को क्या चाहिए, उसकी नब्ज को पकड़कर वो उसको दो, उसको दुआएं दो। बाबा ने कहा सबसे सहज पुरुषार्थ है दुआएं देना और दुआएं लेना। पर लेने का भी नहीं सोचो, आप दो तो वो अपने आप मिलेंगे। और दुआओं में ऐसा बल है, वो ऐसा जमा का खाता है कि हमारी उन्नति भी बहुत फास्ट होती है और उस आत्मा को भी कुछ ना कुछ प्राप्ति होती है। दुआ है क्या? शुभ संकल्प। दुआ देना क्या है? हर आत्मा के प्रति शुभ चिंतन, शुभ भावना, जो पिछले मुरली में भी था, शुभ चिंतन हो, शुभ चिंतक हो, शुभ भावना हो, शुभ श्रेष्ठ स्वरूप हो, तो ऑटोमेटिकली दुआएं रेडिएट हो रही हैं। क्योंकि जब कहीं से विघ्न आता है तो उनके बारे में कई बार अच्छा सोचना मुश्किल हो जाता है। और बाबा ने कहा आप हर एक के बारे में अच्छा सोचो, शुभ सोचो, श्रेष्ठ सोचो, तो धीरे धीरे उनकी सोच भी बदलेंगे। वो भले कहेंगे हमें आपकी बातें ठीक नहीं लगती, पर ठीक है, हम आपको सहयोग देते हैं, भले अपना कार्य करो। एक्सेप्ट तो करें, सहयोग तो दें, कम से कम विघ्न तो न डालें। तो बाबा ने कहा उन्हों की नब्ज को देख करके दुआ की दवा दो। ये दवा हर एक पर काम करती है, हर एक पर करती है। आप ट्राई करके देखो, आपको कोई भी रिश्ता किसी के साथ भी ठीक करना है, उनके बारे में अच्छा सोचना शुरू कर दो। अच्छा सोचते जाएंगे, वो वाइब्रेशन उस आत्मा को पहुंचता जाएगा, उसके संकल्प, उसकी वृत्ति बदलती जाएंगे, धीरे धीरे वो संबंध, वो कर्म बंधन खत्म हो जाएगा, संबंध ठीक हो जाएगा। बस मुझे उस आत्मा के बारे में गलत नहीं सोचना है, वो दुआ दे या ना दे, लेकिन मुझे दुआ देना है। ऐसे नहीं मैं दूं तो वो भी दे, नहीं, मुझे देना है। देंगे तो फिर रिटर्न में मिलनी ही है। तो कैसी भी भूमि है, कैसा भी स्थान है, कैसे भी विघ्न है, कैसी भी आत्माएं हैं, बाबा ने कहा ये, ये वाला जो पुरुषार्थ है, दुआ देना और दुआ लेना, ये काम करेगा। ये लोगों के मन को शांत करेगा, ये मन को शीतल करेगा, उन्हों को कुछ ना कुछ अनुभूति ज़रूर कराएगा। फिर 2000 में रथ यात्रा निकली थी, जो उस समय के उन्हों को याद होंगे। वो सब रथ यात्रा सारे भारत से घूमती घूमती फिर मधुबन में जाकर पहुंची थी। बहुत ही सुंदर सीन थी। तो बाबा ने कहा बहुत अच्छी सेवाएं हैं, जहाँ जहाँ वो रथ बहुत सुंदर बने हुए थे और फिर एक एक स्थान पर जाकर अलग अलग स्टेट में जाकर के वो रुकते थे, लोग देखने आते थे, प्रदर्शनियाँ लगती थी, खूब सेवाओं की बहुत उस समय पर हलचल, खूब सेवाएं थी सब तरफ पर। तो बाबा ने कहा देखो भक्तों को अपनी भक्ति का फल मिल रहा है।
भक्त भगवान को ढूंढ रहे हैं तो उन्हों को फल मिलता है। जिस स्थान पर भी ये जाते हैं, सेवा होती है, तो जैसे भक्तों को भक्ति का फल मिलता है, और जो इस कुल की, इस घराने की आत्माएं होंगी वो तो निकल ही आएंगी। तो कोई भी प्रकार की सेवा करते हैं, नवीनता लेकर आते हैं, बीज बोते हैं, तो उसका फल तो ज़रूर निकलता है। तो इस प्रकार से जो भी ग्रुप होता था बाबा के सामने, किसी को अवार्ड मिला है तो बाबा मॉरिशस को कोई अवार्ड मिला था तो बाबा ने कहा गुप्त सेवाएं बहुत समय करी हैं तो उसका भी फल मिला है। तो हर जैसे पालना बाबा फैमिली को देता था, कहीं सेवा है, कहीं कोई प्राप्ति है, कहीं अवार्ड मिला है, लेकिन बाबा हर चीज़ को सुनकर स्वीकार करके हर एक को कोई ना कोई डायरेक्शन दे करके सारे परिवार को संतुष्ट करना, ये तो पालना है ना, क्योंकि ज्ञान तो बाबा सारा सुना ही चुका है, लेकिन हर चाहे कोई कोई किसी भी सिटी का है, विंग का है, कंट्री का है, सबकी बात सुनना, सबको प्यार देना, सबको डायरेक्शन देना, फिर ही बाबा पालना दे करके बच्चों से छुट्टी लेता था। तो वो दिन कितने प्यारे थे, ये दिन भी कितने प्यारे हैं। इन दिनों में भी बाबा की हमें हर पल हर सेकंड खूब मदद, खूब प्यार, खूब डायरेक्शन सदा सदा मिलते ही रहते हैं। तो इस मुरली से मैं क्या धारण करूँगा, मैं किस बात पर अटेंशन दूंगा, वो बात को ज़रूर लिखें, क्योंकि लिखने से वो बात हमारी और पक्की हो जाती है। OmShanti.